Hello guys, MEENU MARWADI RASOI में आप सभी का स्वागत है। आप सभी के लिए आज मैं बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ, जो बाज़ार में या रोड साइड में जाके खाना आपको बहुत ही पसंद आती है ये रेसिपी। वही रेसिपी आज हम घर में बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से, ऐसे आसान तरीके से कि हर कोई इसे बना लेगा और वही स्वाद वही टेस्ट आज हम घर में ही बना लेंगे। तो वो है वेज मंचूरियन। आपने कभी होटल या रोड साइड में ठेले पे जाके खाई होगी, बहुत ही टेस्टी, लेकिन वही टेस्ट आज हम घर में ही बना लेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों उसके लिए आप रेसिपी को पूरा देखना, रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करना, क्योंकि दोस्तों वही बाज़ार वाला स्वाद वही टेस्ट आसान तरीके से हम घर में ही बना लें, उसकी रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करते हैं और उसके लिए हमें थोड़ी मेहनत लगती है। और दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट से हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छी अच्छी रेसिपी लाने के लिए। तो प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट ज़रूर किया करें। और दोस्तों आप सभी को अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैंने एक टमाटर लिया, थोड़ा सा धनिया लिया, थोड़ी सी अदरक और लहसुन लिया है, और ये है पत्ता गोभी, ये मैंने आधी लिए है, दो हरी मिर्ची लिए, एक गाजर लिए और तीन चार मैंने हरे प्याज लिए। हरे प्याज और लहसुन की क्वांटिटी हमें थोड़ी ज़्यादा रखनी है, जब ही उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और ये लिया मैंने चॉपर, और इस चॉपर से हम सभी चीज़ों को बारीक बारीक काट लेंगे। मैंने सभी को वॉश करके रख लिया है पहले ही, और आप चाहे तो इन सभी को कद्दूकस कर सकते हो। तो ये देखिए सबसे पहले मैंने गोभी को इससे चॉपर से बारीक बारीक काट लिया है, बिल्कुल बारीक काटना है तो मंचूरियन हमारा तभी अच्छा बनेगा। तो ये टमाटर को भी मैंने इसी से बारीक काट लिया है, गाजर को भी, लहसुन और अदरक को भी काट लिया है, हरी मिर्ची को, हरे प्याज को और हरे धनिए को, सभी को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है चॉपर से। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप चाकू से भी बारीक बारीक कर सकते हो, और गाजर गोभी को आप कद्दूकस कर सकते हो। तो सबसे पहले हम गोभी के अंदर पानी होता है तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल के आधी छोटी चम्मच और इसको मिक्स करके पाँच मिनट इसको रख देंगे साइड में, ताकि इस गोभी के अंदर जो भी पानी होगा एक्स्ट्रा वो निकल जाएगा। तो देखिए पाँच मिनट रखने के बाद इसको ऐसे निचोड़ के हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो कोई भी कॉटन के कपड़े में सभी को डाल के अच्छे से निचोड़ दीजिए तो इसका पूरा पानी निकल जाएगा। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से हाथों से ही अच्छे से निचोड़ के इसका पूरा पानी निकाल दिया है। और इस पानी को आप आटा भी लगा सकते हो या कोई सब्जियों में भी डाल सकते हो। तो ये देखिए ये सभी चीज़ें मैंने काट के जो बारीक करके रखी थी, तो इसमें से मैंने थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा हरी मिर्ची अलग रख ली है, थोड़े से हरे प्याज वो हमें बाद में काम आएँगे। और सभी को सब्जियों को कटी हुई को हम एक जगह बड़े बर्तन में डाल देंगे। फिर इसमें थोड़ा सा अपने पसंदीदा गरम मसाला डालेंगे, काली मिर्च पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक पहले हमने गोभी में डाला था इसलिए कमी डालेंगे। लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच सोया सॉस की डाल देंगे और यहाँ पे डालेंगे हम चार से पाँच चम्मच मैदे की और चार चम्मच डालेंगे हम कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं हो तो अरारोट का आटा भी डाल सकते हो। और इन्हीं सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। बस मैदे से में इसमें अच्छे से वाइंडिंग आएगी और ये जो हमने कॉर्नफ्लोर डाला इससे अच्छा सा क्रंचनेस आएगा इस बॉल के अंदर, इसकी जो मंचूरियन की हम बॉल बनाएँगे उसके अंदर। तो ये देखिए हमें ऐसे चेक कर लेना चाहिए कि ये बॉल बन रही है तो ये हमारा परफेक्ट है। अगर आपको थोड़ा लिक्विड लग रहा हो तो इसमें कॉर्नफ्लोर या मैदा थोड़ी सी एक दो चम्मच और डाल सकते हो। तो इसकी बिल्कुल छोटी छोटी बॉल बनानी है, बिल्कुल दबा के नहीं बनानी है, हल्के हाथ से बनानी है ताकि ये अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। और आप चाहे तो इस तरीके से कटोरी में डाल के हल्के हाथ से गोल गोल कर सकते हो इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने सारी बॉल बना ली है। तो हमारी ये मंचूरियन के लिए सारी बॉल बन के तैयार है। तो आज हमें इन्हें डीप फ्राई नहीं करेंगे, हम सेलो फ्राई करेंगे, वो भी कम ऑयल के अंदर। तो ये ये मैंने अप्पा पैन लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा सा मैंने ऑयल रख दिया। सारी बॉल इसमें रख देंगे। लो फ्लेम आँच पे इसे तीन मिनट एक तरफ़ की सिकाई हो जाएगी तो इनकी साइड चेंज कर देंगे। इस तरीके से इनमें बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनेगी हमारा मंचूरियन। तो इनकी साइड चेंज करके फिर से हम तीन मिनट इन्हें ढक के रख देंगे और ये हमारी छः मिनट के अंदर अच्छे से सिक के बढ़िया तैयार हो जाएगी। और ये बीच वाले में थोड़ी आँच ज़्यादा लगती है तो इसे पहले चेक कर ले। तो सारी बॉल्स मैंने बना के तैयार कर ली। इधर मैंने एक बड़ी चम्मच ऑयल के लिए इसमें लहसुन और अदरक का जो हमने थोड़ा सा क्रश करके रखा था वो डाल दिया है और इसे एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। फिर इसमें कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और फिर हरे प्याज भी डाल देंगे इसी के अंदर। फिर इन्हें दो मिनट के लिए हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। लो फ्लेम आँच पे, हाई फ्लेम पे बिल्कुल रोस्ट नहीं करेंगे। थोड़ा सा मैंने ये टमाटर जो चॉप किया था बारीक बारीक वो भी इसी के अंदर डाल देंगे और इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा कप के लगभग हम टमाटर सॉस और यहीं पे दो चम्मच डाल देंगे हमने जो लाल मिर्ची को पीस के रखा था थोड़ा दरदरा सा, लाल चटनी बोल सकते हैं उसे, और इसमें सोया सॉस डाल देंगे दो बड़ी चम्मच। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे हम कॉर्नफ्लोर एक चम्मच बड़ी वाली भर के पानी में मिक्स करके लम्स ना रहे बिल्कुल भी, और इसमें डाल देंगे। इससे हमारी इस ग्रेवी के अंदर थिकनेस आएगी, थोड़ा सा पानी डाल देंगे।
और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है गरम मसाला, हल्का सा, और थोड़ा सा नमक, स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। और ये हरे प्याज डाल देंगे कटे हुए और हरा धनिया थोड़ा सा। तो इससे हमारे बाज़ार की जैसे ही मंचूरियन बनके तैयार होंगे। तो ये बनी हुई बॉल्स इसके अंदर डाल देंगे और एक मिनट इन्हें पका लेंगे। आप चाहे तो इनकी सिकाई थोड़ी कम भी कर सकते हो। मैंने बॉल्स की सिकाई थोड़ी अच्छे से की है। तो बिल्कुल क्रंची सी बॉल बन के तैयार हुई है हमारी इस तरीके से। और ये बन चुके हैं हमारे और एक बाउल के अंदर निकाल लिया है मैंने। और ये लीजिए दोस्तों, हमारा बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी, बाज़ार से भी अच्छा वेज मंचूरियन घर में ही बनके तैयार हो गया। दोस्तों ये इस तरीके से हम बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनता है। और ये जब मैंने बनाया था तो बाज़ार से भी अच्छा बनके तैयार हुआ था। और इसी तरीके से अगर आप भी बनाओगे तो आपका भी बहुत ही टेस्टी बनेंगे और बाज़ार का कभी नहीं खाओगे जाके। और आपके घर में बच्चे से लेके बूढ़े तक सभी का ये फेवरेट हो जाएगा। और हर हफ्ते में एक बार तो ज़रूर बनवाएंगे आपसे, ये मेरी गारंटी है। और दोस्तों, आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी उसके लिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपनी दोस्त फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। और वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। टेक केयर, मिलते हैं फिर अगली ऐसी एक नई रेसिपी के साथ।